क्या आज sachin pilot और ashok gehlot जंग का आखिरी चैप्टर होगा? क्या राजस्थान में चार साल से चल रहे ashok gehlot और sachin pilot के राजनीतिक दंगल का आज दी एंड होगा? क्या sachin pilot को आज कोई बड़ा पद मिलेगा या फिर गहलोत का ही गदर देखने को मिलेगा? राजस्थान के राजनीतिक अखाड़े में चार साल से चले आ रहे सीएम ashok gehlot और पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot के बीच लंबे विवाद के निपटारे की घड़ी आखिरकार आ ही चुकी है। सियासी वर्चस्व की जंग का अंत करने के लिए कांग्रेस हाईकमान ने सुलह के लिए गहलोत-पायलट और राजस्थान कांग्रेस के टॉप लीडर्स को दिल्ली बुलाया है। तो वहीं sachin pilot के अल्टीमेटम के खत्म होने की घड़ी भी नजदीक है। ऐसे में हाईकमान भी चुनावों को देखते हुए कोई रिस्क नहीं उठाना चाहेगा। जानकारी के मुताबिक दो हज़ार अठारह के नतीजों को कोई भुला नहीं पाया, जब मीणा, गुर्जर, एस सी और ओ बी सी मतदाताओं वाले पूर्वी राजस्थान में सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, टोंक, जयपुर, अलवर, करौली जिले की अट्ठावन विधानसभा सीटों को जिताने का श्रेय सीधा sachin pilot को मिला था। इन सीटों पर sachin pilot का सीधा ज्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। अब ऐसे में जो चर्चाएं चल रही है कि sachin pilot से कोई सकारात्मक समझौता नहीं होता है और हाथ का साथ छोड़ते हैं तो सीधा कांग्रेस को लगभग अठहत्तर सीटों पर नुकसान झेलना पड़ सकता है। ऐसे में हाईकमान कोई बड़ा और बीच का रास्ता निकाल सकता है। कहा तो ये भी जा रहा है कि अध्यक्ष का पद दे दिया जाए, लेकिन सियासी जानकार बताते हैं कि गहलोत इस पर भी रजामंद नहीं होंगे। तो अब ऐसे में देखना ये होगा कि हाईकमान सुलह का क्या कुछ फॉर्मूला निकालता है। जानकारी के मुताबिक आज high command ashok gehlot, P C C chief Govind Singh Dotasra, प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा, तीनों सह प्रभारी वीरेंद्र सिंह राठौड़, अमृता धवन और काजी निजामुद्दीन, पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot, राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सी पी जोशी, गुजरात कांग्रेस के प्रभारी डॉक्टर रघु शर्मा और पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश चौधरी, पूर्व केंद्रीय मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह, रघुवीर मीणा समेत कुछ टॉप लीडर्स की बैठक कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun khadge के साथ होगी। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.